जय हिंद साथियों, पहला प्रश्न है, महादेव का पर्यायवाची शब्द चुनिए। गरुड़ध्वज, नारायण, चंद्रशेखर, विशंभर। गरुड़ध्वज, नारायण और विशंभर विष्णु भगवान को कहा जाता है। महादेव का पर्यायवाची शब्द चंद्रशेखर होता है। तो इसका सही उत्तर है चंद्रशेखर। निम्नलिखित शब्द का समास बताइए। यथाशीघ्र, अव्ययीभाव, द्वंद्व, कर्मधारय, तत्पुरुष। यथाशीघ्र का समास विग्रह जितना शीघ्र हो होता है। यथा उपसर्ग है, उपसर्ग युक्त शब्द अव्ययीभाव समास के अंतर्गत आते हैं। महात्मा गांधी में अमूल्य गुण थे। उपर्युक्त वाक्य में अमूल्य शब्द है विशेषण, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया। इस वाक्य में अमूल्य शब्द गुण की विशेषता बता रहे हैं। विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं, अतः इसका सही उत्तर विशेषण है। निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण युक्त वाक्य कौन सा है? मैं कल नहीं जाऊंगा, यह फूल सुंदर है, हवा धीरे धीरे बह रही है, आज हम स्कूल जाएंगे। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं वे क्रिया विशेषण कहलाते हैं। हवा धीरे धीरे बह रही है, इस वाक्य में धीरे धीरे शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं, अतः यह वाक्य क्रिया विशेषण युक्त है। निम्नलिखित में योग रूढ़ शब्द चुनिए। पीला, चक्रपाणी, दूधवाला, नयन। जो शब्द अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं वे योगरूढ़ शब्द कहलाते हैं। चक्रपाणी का अर्थ चक्र है जिनके हाथ में, अर्थात विष्णु होता है, अतः चक्रपाणी योगरूढ़ शब्द है। तो इसका सही उत्तर है चक्रपाणी। जगन्नाथ की संधि का उदाहरण है व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, दीर्घ स्वर संधि, यन स्वर संधि। जगन्नाथ का संधि विच्छेद जगत योग नाथ होता है। जगत का अंतिम वर्ण तो व्यंजन है, इसलिए यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। मोर का तत्सम शब्द होगा। मोर तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप मयूर होता है।
निम्नलिखित शब्द में उपसर्ग चुनिए। अभिशाप। अभिशाप का मूल शब्द शाप होता है, इसके पूर्व अभि उपसर्ग लगा है, तो इसका सही उत्तर है अभि। वर्तनी के अनुसार शुद्ध रूप का चयन कीजिए। वर्तनी के अनुसार शुद्ध रूप ईर्ष्या है। चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द चुनिए। निशाकर, निशाचर, तरणी, कृशानु। निशाचर का पर्यायवाची शब्द दानव, तरणी का सूर्य तथा कृशानु का आग होता है। निशाकर अर्थात रात को करने वाला का पर्यायवाची शब्द चंद्रमा होता है। तो इसका सही उत्तर है निशाकर। लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया। कर्ता कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, कर्म कारक। इस वाक्य में दो कारक चिन्ह ने और को का प्रयोग हुआ है। अंतिम कारक चिन्ह प्रधान होता है, अतः को कारक चिन्ह कर्म कारक कहलाता है। इसका सही उत्तर कर्म कारक है। घुड़सवार शब्द निम्न में से क्या है? रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, निरर्थक शब्द। दो सार्थक खंडों से निर्मित शब्द यौगिक कहलाते हैं। घुड़सवार शब्द को अलग करने पर दोनों शब्द अपना अलग अलग अर्थ प्रकट करते हैं, अर्थात घुड़ का अर्थ घोड़ा और सवार का अर्थ बैठने वाला होता है। इसका सही उत्तर यौगिक शब्द है। अजायब घर है। देसी शब्द, तत्सम शब्द, विदेशी शब्द, संकर शब्द। अजायब घर में अजायब अरबी शब्द तथा घर हिंदी भाषा का शब्द है। दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मेल से बने शब्द संकर शब्द कहलाते हैं। तो इसका सही उत्तर है संकर शब्द। आचार का विलोम शब्द है। आचार का विलोम शब्द अनाचार होता है। निम्नलिखित शब्द का उपसर्ग चुनिए। दुस्साहस। यह विसर्ग संधि का उदाहरण है। इसका मूल शब्द साहस होता है, इसके पूर्व दुह उपसर्ग लगा है, तो इसका सही उत्तर है दुह।
निम्नलिखित शब्दों के दिए गए विकल्पों में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। इन चारों विकल्पों में से कलश तत्सम शब्द है। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध रूप चुनिए। विवाहित स्त्री के लिए सौभाग्यवती का प्रयोग किया जाता है, अतः पहले और तीसरे वाक्य में सौभाग्यवती का प्रयोग अनुचित है। चौथे वाक्य में विवाह के पूर्व की का अनुचित प्रयोग किया गया है, क्योंकि विवाह पुल्लिंग होता है, इसलिए आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है, यह वाक्य सर्वथा शुद्ध है। निम्नलिखित शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? भानुदय। भानुदय दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। इसका संधि विच्छेद भानु योग उदय होता है। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध रूप चुनिए। पहले और दूसरे वाक्य में तरुण तथा नव का समान अर्थ होता है। इनमें से किसी एक शब्द का प्रयोग होना चाहिए। तीसरे वाक्य में शिक्षा की वर्तनी अशुद्ध है, अतः चौथा वाक्य हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा का अच्छा प्रबंध है, शुद्ध और सही है। धन का पर्यायवाची जो शब्द नहीं है उसे चुनिए। द्रव्य, द्रव, संपदा, दौलत। द्रव्य, संपदा तथा दौलत धन का पर्यायवाची शब्द होता है। द्रव का अर्थ तरल पदार्थ होता है, अतः यह धन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसका सही उत्तर है द्रव। चौराहा कौन सा समास है? बहुव्रीहि, द्वंद्व, द्विगु, तत्पुरुष। चौराहा का समास विग्रह चार राहों का समूह होता है। इसका पूर्व पद संख्यावाची है, इसलिए इसमें द्विगु समास है। पुत्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तनय, सुता, आत्मजा, दुहिता। सुता, आत्मजा तथा दुहिता पुत्री के पर्यायवाची शब्द हैं। तनय का अर्थ पुत्र होता है, यह असंगत विकल्प है।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? सरोज, अरविंद, सलिल, पंकज। कमल का पर्यायवाची सरोज, अरविंद तथा पंकज होता है। सलिल का अर्थ जल है। यह बेमेल शब्द है। तो इसका सही उत्तर है सलिल। जिसकी मत झट सोचने वाली हो के लिए एक शब्द होगा। कुशाग्र बुद्धि, प्रत्युत्पन्नमति, द्रुतगामी, दूरदर्शी। जिसकी मत झट सोचने वाली हो के लिए एक शब्द प्रत्युत्पन्नमति होता है। इसका विघटन प्रति योग उत्पन्न योगमति होता है। इसके पूर्व प्रति उपसर्ग लगा है। निर्गुण का संधि विच्छेद होगा। निर्गुण विसर्ग संधि का उदाहरण है। इसका संधि विच्छेद निह योग गुण होता है। वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द पूजनीय होगा। जिसका जन्म पहले हुआ हो इसके लिए एक शब्द जो उपयुक्त हो लिखिए। अनुज, द्विज, अग्रज, सर्वज्ञ। जिसका जन्म पहले हुआ हो इसके लिए एक शब्द अग्रज होता है। वर्तनी के अनुसार शब्द का शुद्ध रूप चुनिए। पुरस्कार की वर्तनी शुद्ध और उचित है। निम्नलिखित शब्द का प्रत्यय बताइए। सजावट। क्रिया के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। सजावट शब्द में सज क्रिया है, इसमें आवट प्रत्यय लगा है, तो इसका सही उत्तर है आवट। लड़का पेड़ से गिरा उपर्युक्त वाक्य में कारक बताइए। संप्रदान कारक, कर्म कारक, अपादान कारक, करण कारक। इस वाक्य में अलग होने का भाव उत्पन्न हो रहा है, अर्थात लड़का पेड़ से गिरकर पेड़ से अलग हो गया। इसमें से कारक चिन्ह लगा है। इससे ज्ञात होता है इस वाक्य में अपादान कारक है। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो कृपया कमेंट, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर आपको मिल सके। धन्यवाद।